हलो एवरिवन वेलकम टू अभीपीडिया पावड बाई अभीमनु आईएस फ्रेंड्स ट्रोपिकल साइक्लोन एमफान के बाद एक नेक्स्ट साइक्लोन फॉर्म हो चुका है और यह हमारे कोस्टल एरियास को हिट करने वाला है इस साइक्लोन का नाम है साइक्लोन निसर्ग आपको याद रखना है ट्रोपिकल साइक्लोन एमफान फॉर्म हुआ था वे बेंगोल में बट्रोपिकल साइक्लोन निसर्ग फॉर्म हुआ है अरेबियन सी में ट्रोपिकल साइक्लोन एमफान ने हिट किया था हमारे इस्टन कोस्टल एरियास को बट्रोपिकल साइक्लोन फॉर्म हो चुका है और उसकी warning IMD ने दे दिये, आज के lecture में हम इस cyclone को discuss करेंगे, friends, first आपको याद रखना है, इस cyclone को name दिया है Bangladesh, yes, तो नाम दिया है इसको Bangladesh ने, ok, friends, IMD ने इसके बारे में warning दिये on 31st of May, और उसको दिया गया है red color code, उस weather condition को IMD red color code देता है, इसमें जानमाल का नुकसान हो सकता है, ok, अब बात करते हैं, कि first ये form कहां हुआ, friends, IMD ने बताया, एक low pressure develop हुआ है, east central arabian sea and lakshadeep island, yes, तो यहाँ पर low pressure develop होता है, first आपको यह रखना है, low pressure बनता है, उसके बाद depression form होता है, depression के time पर gale wind चलती है, और जब gale wind चलती है, then हम cyclone को name देते है, तो friends, gale wind चलने लगी है, ok, IMD ने आगे बताया है, first ये cyclone move करेगा northward direction में, तो first ये move करेगा towards northward direction और उसके बाद इसकी direction थोड़ी सी change होगी, और ये north east हो जाएगी, friends, सबसे ज़्यादा खत्रा हमारे coastal areas को है, वो हैं, गुजरात के coastal areas and महाराष्ट के, ok friends, तो गुजरात and महाराष्ट यहाँ पर high alert issue कर दिया गया, next IMD ने बताया है, जब ये cyclone landfall करेगा, then इसमें wind speed होगी, 105 से लेकर 115 km पर hour तक, और ये बढ़कर 125 km पर hour भी हो सकती है, बहुत तेजी से आगे बढ़ेगा, and गुजरात और महाराष्ट के coastal areas को, जब ये hit करेगा, friends, तो वहाँ पर नुकसान बहुत ज़्यादा हो सकता है, ok, second आपको याद रखना है, heavy rainfall भी होगी, coastal areas में, ये भी IMD ने warning दी है, ok students, next, very important, आपको याद रखना है, अभी कुछ important, cyclone bay of Bengal and Ariban Sea में आये हैं, तो उनकी name आपको याद रखने है, ok, तो देखिए, Fanny and Amphan, ये दो main cyclone, tropical cyclones, यहाँ आये हैं, bay of Bengal में, ok, ये form होए, bay of Bengal में, और उन्होंने हमारे eastern coastal areas को hit किया है, वायू, वायू 2019 में ये form होए था, तो वायू and Nisarg, जो अभी हमें हिट करने वाला है, तो वायू and Nisarg ये form होए हैं, Arabian Sea में, तो एक question आप से पूछा जा सकता है, very important, फिर से देखिए, Fanny and Amphan, way of Bengal में, and वायू and Nisarg, Arabian Sea, next discuss करते हैं, IMD के color code, friends, IMD weather forecast के लिए daily color code use करता है, ok, और ये four color code use करता है, तो first color code की बात करते हैं, first color code है red, Nisarg को कौन सा दिया गया है color code, red color code, ok, इसमें बताया जाता है कि आप अब action लीजिए, very important, and take, sorry, take action, second, extremely bad weather is expected, yes, student, बहुत बुरा मौसम हो सकता है, जानमाल का नुकसान हो सकता है, खुद को बचाईए, and दूसरों को भी बचाने का प्राई करिए, ok, friends, travel disrupt हो सकता है, and power supply भी आपकी interrupt हो सकती है, तो ये होता है red color code, ok, अगर किसी weather condition को दिया गया, किसी weather condition को जब भी दिया जाता है, then friends, आप समझ सकते हैं, उसमें risk बहुत जादा होती है, ok, second color code की बात करते है, second color code को हम बोलते है, orange और ember color code, ok, इस color code का मतलब होता है, be prepared, तयार रहिए, तो अब दिखिए जो और में डिफ्रेंस समझे, red में क्या था, take action, अब आपको action लेना है, but orange में क्या है, तयार हो जाईए, अभी action की बात नहीं हो रही है, तयार रहिए, इसमें भी extremely bad weather condition हो सकती है, ok, travel delay हो सकता है, road and, जो हमारे road and rail network है उनको बंद किया जा सकता है, power supply भी interrupt हो सकती है, ok friends, यहाँ पर orange color code जब दिया जाता है, then, जान मान का जो नुकसान होता है, उसकी संभावना कम होती है, और वो नहीं के बराबर होती है, तो आपको यह रखना, red में, क्या होता है, कि आपकी जान जा सकती है, उसमें आपको ready रहना है, दूसरों को बचाने के लिए, और खुद को बचाने के लिए, ok, तो red and orange, next बात करते हैं, yellow, friends, yellow का मतलब है, be updated, update कैसे करना है, तो, update करना है, sorry, तो be updated, yes, be updated, update कैसे होना, तो, imd, imd जो आपको बता रहा है, उसको देखते रहिए, और update करते रहिए, ok, severely bad weather is possible, yes, very important, severely bad weather is possible, ok, friends, next देखिए, green, no action required, तो आप से question पूछा सकता है, कौन-कौन से color use करता है, यह color code है, imd के पास, तो आपको बताना है, red, orange, yellow and green, difference आप से पूछा सकता है, different statement आपको दिया सकते हैं, इसके लिए भी आपको ready रहना है, ok, students, तैयारी करते रहिए, और आपको prelims हल-हाल में clear करना है, ok, रुकना नहीं है, ठकना नहीं है, और clear करना है, आगे बढ़ते जाना है, ok, thank you very much.